Good morning students, कल हमने पढ़ा था बिटा, कि जो हिमाल्याज हैं वो जम्मू कश्मीर से लेकर अरुनाचर परदेश तक spread हुए हैं, ओके बिटा, और यहां से लेकर यहां तक कि जो यह distance cover करते हैं बिटा, वो 2400 km है, ओके, और यहां पर जो west में, sorry, north में 400 km इनकी width है, और यहां तक जो अरुनाचर परदेश सक आते हैं, इनकी width जो है, वो 150 km हो जाती है, कम हो जाती है, और एकदम से यह नीचे आते हैं, जो नीचे वाला area आप देख रहे हैं, यहां भी सारा हिमाल्याज फैले हुए हैं, इस area को हम बोलते हैं, पुरवांचल, क्या बोलते हैं, पुरवांचल reason अब हिमाल्याज को तीन लेयर में divided किया गया है, तीन लेयर में divided किया गया है, पर वो लेयर है, जहां से देखेंगे, फस्क लेयर है, हमारी सबसे उपर वाली लेयर जो है, वो ग्रेट हिमाल्याज है, यह 6,000 तक की height के जो mountains है यहां पर पाय जाते हैं, इसको inner हिमाल्याज अब हिमाल्याज है, फस्क लेयर हमारी और इसको inner हिमाल्याज यह हिमादरी की नाम से भी जाने जाते हैं, इसमें 6,000 meter height तक के mountains इसमें पाय जाते हैं, सेकिंड है आपकी lesser हिमाल्याज, जिनकी जहां पर जो mountains हैं यहां पर lesser हिमाल्याज में, वो 3,700 से 4,500 meter height के हो सकते हैं, और इसको हिमाचल के नाम से भी जानते हैं, थर्ड है हमारा शिवाल्याज, ओके बीटा, तो यह वाले जो इस अतीनों parts हैं, वो यहां पर भी मैं आपको दुबारा से बता देती हूँ एक बार, कि जो first वाली layer है हमारी, जिसको हम great हिमाल्या कहते हैं, great हिमाल्या जो है, 6000 meter क की, average की, 6000 meter की height के यहां पर mountains पाई जाते हैं, और आपने सुनाओगा कि mostly जो mountains हो है, वो soil से बनते हैं, लेकिन जो यह great हिमाल्याज है बेटा, यह granite पत्थर से बना हुआ है, और all over यह पूरा वर्ष बर्व से ढखे रहते हैं, और इस area के अंदर, सबसे पहले जो area है हमारा, इसी के अंदर जो north वाला area है हमारा हिमाल्या का, वहाँ पर हमारी जो main mountains है, जैसे mount Ketu है, कंचन जंगा है, और mount Everest है, यह सारे जो mountains है, वो भी इसी northern area के अंदर पाई जाते हैं, second है हमारा बिटा, कोन सा बताया था मैंने, lesser हिमाल्याज, lesser हिमाल्याज के अंदर, कश्मीर वैल जो है वो सारी इसी area के अंदर आपको मिलती है, पाई जाती है, और mostly जो हमारे hill stations है, जहां पर हम घर्मियों में ठंडी ठंडी वादियों का मजा लूपने जाते हैं, वो भी कहां पर पाई जाते हैं, second वाले lesser हिमाल्याज के अंदर, जिसको हम हिमाचल के नाम से भी जानते ह जाता है हमारा शिवालिक लेयर, बिल्कुल जस इसी के नीचे जो थार्ड लेयर है हमारी उसको हम शिवालिक के नाम से जानते हैं, उसकी जो हाइट है, वहाँ पर जो mountains होते हैं, उनकी जो हाइट होती है, वो आपको 900 मीटर से 1100 मीटर तक की मिलेंगी, दिखेंगी आपको, और यह सारे जो mountains है, वो eluville soil से बने हैं, और वहाँ पर dunes होती है, जैसे कुल्टी dunes है, पुल्टी dunes है, और देहरा dunes है, यह सारे जो dunes यहाँ पर जो mostly पाय जाते हैं, वो third layer शिवालिक में पाय जाते हैं, ओके बिटा, clear हो रहा है आपको, एक बार मेरे पढ़ाने के बा